सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को दबाइए और नोटिफिकेशन भी ऑन करिए, जिससे कि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको कराएंगे सिंथेसिस के अंतर्गत आने वाले आपके जो सिंपल सेंटेंस बनाने के हम जो नियम आपको करा रहे थे, दो सिंपल सेंटेंस या तीन सिंपल सेंटेंस को मिला करके और हम एक सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करते हैं, उसके जो नियम करा रहे थे उसमें मैंने आपको पार्टिसिपल पूरा करा दिया था और फिर मैंने आपको नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट करा दिया। अब जो आपका चलने वाला है वो चलेगा यूज ऑफ Infinitive टू। तो Infinitive का यूज हम कैसे कर सकते हैं उसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल जानेंगे। तो देखिए, इसमें मैं नोट किया हुआ है कि क्रिया की प्रथम रूप या क्रिया का प्रथम रूप यानी जो फर्स्ट फॉर्म होती है से पहले टू का प्रयोग करके ये बनाया जाता है। तो टू का प्रयोग इससे पहले हम करेंगे। तो टू प्लस बी वन अगर हम करते हैं तो बराबर में हम इसे Infinitive कह सकते हैं। और इसका जो हिंदी में अर्थ होता है वो होता है क्या, ना, नी, ने या के लिए, ये चीज़ आती है। ओके, तो यहाँ पे जैसे अगर मान लीजिए कोई वर्ब है जैसे प्ले, तो उसे अगर हमें Infinitive में चेंज करना है तो टू प्ले कर देंगे, उससे पहले टू लगा देंगे। ये सिंग है तो टू सिंग कर दिया हमने, ईट है तो टी ईट कर दिया, ऐसे ही कैच है तो टू कैच कर दिया, और ये डांस है तो टू डांस कर दिया, और ये बीप है तो हमने टू बीप कर दिया। ओके, अब इसे थोड़ा समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए यूज ऑफ यूज जानेंगे इसका कैसे। जो क्रिया उद्देश्य प्रकट करे, यानी जिससे आपका जो एम हो, उद्देश्य हो, पर्पज हो, उसे आप उससे पहले आपको टू लगाना होता है। अब देखिए सेंटेंस के जरिए से हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो देखिए पहला सेंटेंस क्या लिखा हुआ है, Ramesh went to Lucknow, Ramesh Lucknow गया। ही वांटेड, वह चाहता था, ही वांटेड टू स्टार्ट, वह शुरू करना चाहता था, his own business, अपना खुद का वो बिजनेस शुरू करना चाहता था। तो उसका उद्देश्य क्या था, उसका उद्देश्य था अपना बिजनेस शुरू करना। तो यहाँ से to start his own business, तो यह चीज़ हम पहले सेंटेंस से मर्ज कर देंगे इसकी उठा के। अब देखिए पहला सेंटेंस हमने सेम टू सेम हम रख लेंगे जैसा अभी रखा हुआ है सेंटेंस पहला, और उसके बाद हम इसे मर्ज कर देंगे। जैसे रमेश अभी लिखा हुआ है Ramesh went to Lucknow, Ramesh Lucknow गया। अब यहाँ से टू स्टार्ट से उठा के इसे इससे चिपका देंगे, तो to start his his own business, Ramesh Lucknow अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करने के लिए के लिए गया, तो के लिए आ गया।
के लिए गया। खुद का बिजनेस स्टार्ट करने के लिए रमेश कहाँ गया? लखनऊ गया। ऐसे ही नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे, जैसे लिखा हुआ है आई हैव अ डॉग, मेरे पास एक कुत्ता है। इट गार्ड्स माई हाउस, जो मेरे यानी वो जो कुत्ता है वो मेरे घर की क्या करता है? रक्षा करता है। तो मैं एक कुत्ता रखता हूँ जो मेरे घर की एक रक्षा करता है। तो इस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। किस तरीके से कि आई हैव अ डॉग. अब डॉग है, अब देखिए इसमें टू नहीं लगा हुआ है, पर हमें वर्ब से पहले टू लगाना था। उसका उद्देश्य क्या है? रक्षा करवाना अपने घर की। तो वर्ब से पहले हमें टू लगाना है। तो लिखा मैंने आई हैव अ डॉग और टू लगा के हमने यहाँ से गार्ड से चिपका दिया, गार्ड माई हाउस। ठीक है, ऐसे ही नेक्स्ट अगर देखें तो लिखा हुआ है Mohan was very poor, Mohan बहुत गरीब है, गरीब था। He called, he could not buy a house, वह एक घर भी नहीं खरीद सकता था। रमेश इतना गरीब था कि वह वह घर भी नहीं खरीद सकता था। तो अब इसे हम कैसे बनाएंगे? तो उसका उद्देश्य क्या है? घर खरीदना। और घर खरीदना कहाँ से स्टार्ट हुआ है? तो देखिए यहाँ से बाई अ हाउस। ओके, अब देखिए इसमें कुछ रूल आपको ध्यान रखना है। अगर वेरी आता है तो वेरी को आपको टी डबल ओ में चेंज करना है। ओके, ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो इस तरीके से हम इस तरीके से सेंटेंस बना सकते हैं पूरा कि यहाँ पे देखिए मैं नोट करके लिखा भी हुआ है जिससे कि आपको पता चल पाए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ Mohan was too poor, Mohan इतना गरीब है कि टू बाई अ हाउस, कि वह है हाउस भी नहीं खरीद सकता। इसका पूरा अर्थ क्या है? मोहन इतना गरीब है वह हाउस भी नहीं खरीद सकता, वह हाउस भी नहीं खरीद सकता, ये पूरा इसका मीन निकलेगा। ओके, तो हमने लिखा हुआ है यहाँ देखिए वेरी आने वेरी वाले वाक्यों को Infinitive, Infinitive से पहले वेरी को हम टू में चेंज कर देते हैं। Infinitive से पहले क्यों लिखा हुआ है? तो देखिए यहाँ पे Infinitive का मतलब क्या है, ये to plus B one, B one बना के पूरा ये Infinitive चल रहा है। तो इससे पहले ही जो आएगा ये जो आपका टी डबल ओ कर दिया हमने वेरी को, ओके, तो इसे हम पहले ही करेंगे Infinitive से, मैंने रूल में भी लिख के रखा है आपका। अब देखिए नेक्स्ट सेंटेंस अगला क्या दिया हुआ है, थोड़ा हम इसे ऊपर कर लेते हैं। देखिए लिखा है ही सेंट हिज डॉटर, उसने अपनी पुत्री को भेजा, टू अमेरिका, अमेरिका भेजा। ही वांटेड टू, वह चाहता था, एजुकेट हर, उसे वो अपनी उसकी जो बच्ची थी, लड़की थी, उसे वो एजुकेट करना चाहता था, यानी शिक्षित करना चाहता था, इसलिए उसने उसे अमेरिका भेजा था। तो उद्देश्य क्या था? एजुकेट करना। ओके, तो अब इस तरीके से बना सकते हैं ही सेंट, सेंट हिज डॉटर, उसने अपनी पुत्री को भेजा टू अमेरिका, अमेरिका में।
किस लिए भेजा? तो टू टू तो हमने लगा दिया Infinitive बनाने के लिए। अब बी बी का मतलब होता है होना, टू बी एजुकेट, तो यहाँ वर्ब आ गई आपकी एजुकेट हर, तो उसे हमने एजुकेट करने के लिए वहाँ पे भेजा। और इसे तुम दूसरी प्रकार से किस तरीके से बना सकते हो, देखिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ही सेंट हिज डॉटर, उसने अपनी पुत्री को भेजा टू अमेरिका, अमेरिका। अब यहाँ से आप उठा लीजिए सेंटेंस पूरा, तो लिखा हुआ है टू एजुकेट हर, तो टू एजुकेट हर से आप जोड़ दीजिए इसे, फिर भी आपका सेंटेंस सही है। अगर आप टू भी नहीं करते हैं फिर भी आप टू एजुकेट हर कर दीजिए, ये भी आपका सही होगा, देख लीजिए आप यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर आप टू एजुकेट हर भी कर सकते हो आप, तो यहाँ से सीधा सीधा उठा सकते हो सेंटेंस यहाँ से टू एजुकेट हर। ऐसे ही नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे, देखिए क्या लिखा हुआ है, थोड़ा हम इसे ऊपर करते हैं। देखिए लिखा हुआ है he heard of her success, उसने अपनी सक्सेस को मतलब जो न्यूज कोई दे रहा है सक्सेस की न्यूज़ सुनी उसने। ही वॉज वेरी हैप्पी, वह बहुत खुश था। जो उसने he heard of her success, उसने अपनी सक्सेस सुनी, सक्सेस की न्यूज मान लीजिए सुनी। आई वॉज वेरी हैप्पी, मैं बहुत खुश था उसकी न्यूज़ सुन के। तो आई वॉज वेरी हैप्पी, मैं बहुत खुश था। To hear of your success, तुम अपने मित्र से कह रहे हो कि मैं आपकी सक्सेस को, सक्सेस जो आप सक्सेसफुल हो गए उसकी जब मैं न्यूज़ सुनी तो मैं बहुत खुश था, ठीक है। इस तरीके से जोड़ दीजिए इसको। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा he had a no money, उसके पास पैसा नहीं है। He could not give any away, वह कुछ नहीं दे पाएगा, ठीक है। तो ही हैड नो मनी, उसके पास पैसा नहीं है, किसके लिए? तो देखो टू, अब ये गिव लिखा हुआ है, गिव से पहले वर्ब है, तो वर्ब से पहले यही उद्देश्य बता रहा है कि वो नहीं दे सकता, तो टू प्लस बी वन से आप जोड़ दीजिए, टू गिव अवे। नेक्स्ट देखेंगे, देखिए लिखा हुआ है सेंटेंस में Ujjwal passed the exam, Ujjwal ने एग्जाम पास किया। ही वॉज ग्लैड, वह प्रसन्न था। उज्जवल ने एग्जाम पास किया, वह प्रसन्न था, तो उज्जवल वॉज ग्लैड, उज्जवल प्रसन्न था। अब देखिए यहाँ पे to passed the exam, to have passed the exam, exam pass करके उज्जवल कैसा था, यानी प्रसन्न था। अब इसको हमने किसमें बनाया हुआ है, तो इसे बनाया हमने परफेक्ट Infinitive में। देखिए यदि Infinitive वाले वाक्य, वाक्य का कार्य पहले ही पूर्ण हो चुका है, अगर Infinitive वाला जो वाक्य है उसका पहले ही कार्य पूरा हो चुका है, तो परफेक्ट Infinitive यानी to plus to plus have plus B three का प्रयोग करके बनाया जाता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इसमें सेंटेंस में लिखा हुआ है Ujjwal passed, Ujjwal was glad, Ujjwal प्रसन्न था।
अब ये पसंद किस लिए था? क्योंकि वो एग्ज़ाम पास कर चुका था, तो पास हो चुका है एग्ज़ाम। अब जो हो चुका है उसे हमने Infinitive बनाया है, तो टू प्लस हैव और पास द एग्ज़ाम, तो टू के बाद हैव लगाना है, उसके बाद बी थर्ड लगानी है, तो इसे परफेक्ट Infinitive बनाना है हमको, क्योंकि ये कार्य पूरा इसका ऑलरेडी डन। अब नेक्स्ट देखेंगे कौन सा सेंटेंस है। देखिए सेंटेंस लिखा हुआ है, ही, ही वेंट टू आगरा, वह आगरा गया। He wanted to see the Taj, उसका उद्देश्य क्या था? ताज को देखना। तो ही वेंट टू आगरा यहाँ तक रखिए, उसके बाद टू सी द ताज इसमें जोड़ दीजिए, बस हो गया। ही वेंट टू आगरा और टू सी द ताज, तो ये जो, अ, सी है, सी देखना है, तो यहाँ से टू से उठा लीजिए, पूरा आगे का सेंटेंस चिपका दीजिए। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस देखिए क्या लिखा हुआ है। ही हैज़ थ्री डॉटर्स, उसके पास तीन, अ, उसकी पत्नी है, वो मतलब वो सॉरी डॉटर्स यानी पुत्रियाँ हैं। He must get them married, वह उन्हें क्या करना चाहता है, उन्हें मैरिड करना चाहता है, उनकी शादी करना चाहता है। तो ही हैज़ थ्री डॉटर्स, उसके पास तीन, अ, उसकी क्या है, पुत्रियाँ हैं। टू गॉट मैरिड, उनकी शादी कराने के लिए, तो उनकी शादी कराना चाहता है, इसलिए उसके पास कितनी तीन पुत्रियाँ हैं, उनकी वह शादी कराना चाहता है, गेट मैरिड कराना चाहता है उनकी। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, थोड़ा ऐसे छोटा करते हैं, देखिए तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए sentence, he had large family, उसके पास बड़ा परिवार है। He, he must provide for him, और उसे क्या करना पड़ता है, उन्हें सब जो भी खान पीन की या कोई भी चीज़ होती है तो उसे प्रोवाइड करना पड़ता है। He had a large family, उसके पास पूरा सेंटेंस लिख दिया, he had a large family. अब किसके लिए, टू प्रोवाइड, प्रोवाइड कराने के लिए, तो प्रोवाइड एक वर्ब है, वर्ब से पहले हमने टू लगा दिया क्योंकि इसे हमने Infinitive बना दिया है। यही उद्देश्य बता रहा था, he must provide for them, उन्हें प्रोवाइड करना है उसको। ओके, ऐसे नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे, लिखा हुआ है he went to the Delhi, he went to Delhi, Delhi गया वो। He wanted to get a job there, वह वहाँ पे एक जॉब, अ, पाना चाहता था। ओके, तो he went, he went to Delhi पूरा सेंटेंस। अब क्या उद्देश्य था, to get a job, to get job हो गया, तो यहाँ तक आप लिख दीजिए इसे। अब देखिए लास्ट सेंटेंस देखिए क्या लिखा हुआ है लास्ट सेंटेंस में, देखिए लिखा हुआ है ही विल वर्क हार्ड, वह कठिन कार्य करेगा। He wants to stand first, वह फर्स्ट आना चाहता है इसलिए कठिन कार्य करेगा। तो ही विल वर्क हार्ड, वह कठिन कार्य करेगा, किसके लिए, टू स्टैंड फर्स्ट। उद्देश्य क्या है उसका, स्टैंड फर्स्ट करना, क्लास में फर्स्ट नंबर लाना उसका उद्देश्य है।
तो इस तरीके से आपका हमने Infinitive आज ख़त्म करा दिया है। और इसके बाद जो आपका नेक्स्ट आएगा उसमें मैं आपका पूरा जीरंड है, शायद जीरंड को मैं पूरा करा दूंगा। उसके बाद, अ, जो भी सीरीज में आता जाएगा पर डे आपको video मिलती है। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और सब्सक्राइब करने के बाद आपको क्या करना है, बेल आइकन को दबाना है, जिससे कि आपको जब भी मैं, अ, video डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और पर डे video आपको मिलेगी यहाँ पे। तो आप चैनल पे बने रहिए, कंटिन्यू रहिए, ओके। और ये video कैसा अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, जो भी class 12th में पढ़ रहे हैं उनके पास इसे शेयर करना, जिससे कि वो अपनी तैयारी को एक अच्छा मुकाम दे सकें। और 1 मई को जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है 2021, उसमें अच्छा स्कोर कर पाएँ। हमने अपना टारगेट बना के रखा है कि हमें हर बच्चे के 75 प्लस नंबर दिलाने हैं, अगर वो हमारी videos को रेगुलर फॉलो करता है और प्रैक्टिस भी करता है घर पे, तो वो 75 प्लस ही करेगा। ओके, तो चलिए इस video में इतना ही, मिलेंगे अगली video में, तब तक के लिए आपसे लेंगे विदा। Thank you.